कुछ आनुवंशिक रोग याद करने के शॉर्ट ट्रिक। जो आनुवंशिक रोग होते हैं उनको याद कैसे किया जा सकता है? तो जो आनुवंशिक रोग होते हैं सबसे पहले वो पीढ़ी दर पीढ़ी होते हैं, जिससे माँ बाप को होता है, फिर बच्चों को हो जाता है, बच्चों से उनके बच्चों को हो जाता है। इस तरीके से जो ऐसे रोग होते हैं वो आनुवंशिक रोग कहलाते हैं। तो उनको जो ऐसे रोग कौन कौन से होते हैं उनको याद करने की एक शॉर्ट ट्रिक है, जो है कि वही क्लिप वही डॉट, वही क्लिप और वही डॉट, ये है शॉर्ट ट्रिक, वही क्लिप और वही डॉट। वा का मतलब वर्णांधता यानी जो अंध कम दिखना होता है, ही मतलब हीमोफीलिया, क्ली मतलब क्लीनेफेल्टर और पा मतलब पटाऊ सिंड्रोम। ये चार हैं प्रमुख रोग हैं जो आनुवंशिक रोग होते हैं, वर्णांधता, ही हीमोफीलिया, क्ली यानी क्लीनेफेल्टर और पा यानी पटाऊ सिंड्रोम। तो आनुवंशिक रोग हैं ये पीढ़ी दर पीढ़ी बढ़ते जाते हैं इस तरीके से। यदि माँ बाप को होते हैं तो बच्चों को हो जाते हैं और यदि बच्चों को होते हैं तो उनके बच्चों को हो जाते हैं। तो ये है वही क्लिप वही डॉट, एक शॉर्ट ट्रिक है जिससे ये आप याद कर सकते हैं। वा यानी वर्णांधता, ही यानी हीमोफीलिया, क्ली यानी क्लीनेफेल्टर और पा यानी पटाऊ सिंड्रोम। यदि आप हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं तो नीचे रेड कलर का बटन है उसे दबा लें, सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी दबा लें।